Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग MCA T10 BASH की बात करेंगे, जो कि मैच होने वाला है यहाँ पर Southern Hitters versus Thunderstorm Outlander के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, हमारी लास्ट में फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप करने वाले हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर करेंगे। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर B B L T twenty के वीडियोस मिलेंगे, इनके साथ यहाँ से E C S T ten के वीडियोस मिल जाएंगे, साथ में अरेबियन टी ट्वेंटी के वीडियोस भी यहीं पर मिलने वाले हैं। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से भी जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाइए, सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिल जाएगी। बात करें इस मैच की, तो ये मैच सुबह में ग्यारह बजकर तीस मिनट पर बाउमेस ओवल कुआलालंपुर मलेशिया में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो वैसे तो बैटिंग फ्रेंडली पिच है, शॉर्ट बाउंड्री रहती है यहाँ पर, और लेकिन पिछली टूर्नामेंट की बात करूँ तो यहाँ पर ना रन्स ज़्यादा नहीं बन रहे थे, तो कन्फ्यूजन वहीं रहने वाली, क्योंकि वहाँ पर बॉलर्स को अच्छी हेल्प मिल रही थी। लेकिन कुछ क्वालिटी प्लेयर है दोनों ही टीम के पास जो कि ऐसे काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। नब्बे से एक सौ दस रन के आसपास, या फिर देखो जिस तरह से पिच है, शॉर्ट बाउंड्रीज है, यहाँ पर ना 150 के प्लस भी स्कोर जा सकता है, लेकिन ये रेयर केस में है। बात करें ऐसे चेजिंग रिकॉर्ड की, तो पिछली टूर्नामेंट के अंदर पाँच बार, दस में से पाँच बार यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम ने जीती थी। I think यहाँ पर टीम टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करना यानी कि चेजिंग करना पसंद कर सकती है। सबसे पहले बात करते हैं ऐसे टीम SOH की, तो यहाँ पर ओपनिंग की बात करूँ तो जुबैदी जुल्फिकले और सैयद अजीज़ दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं। अभी देखो इसमें क्या है ना, कभी-कभी यहाँ पर नहीं, सैफुल्ला मलिक तो वन डाउन ही आएंगे, लेकिन यहाँ पर सैयद अजीज़ कभी-कभी नीचे भी खेल लेते हैं, लेकिन I think नजरील रहमान भी यहाँ पर टॉप में आ सकते हैं। तो कुछ है यहाँ से चेंजेस वगैरह, और बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। बाकी इंपॉर्टेंस की बात करूँ तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंस रहने वाले हैं। इवन यहाँ पर सैयद अजीज़ हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेंगी। जुबैदी जुल्फिकले को हम लोग यहाँ पर एज अ प्लेयर लेके जाएंगे, रिसेंटली फॉर्म अच्छा है उनका। अ, बाकी बात करते हैं यहाँ से सैफुल्ला मलिक की, तो पिछले टूर्नामेंट के अंदर हम, हमको यहाँ पर एक से दो बार इन्होंने वन साइड विनिंग करवाया था, क्योंकि I think किसी की नज़र थी नहीं और काफ़ी अच्छा वहाँ पर परफॉर्मेंस उन्होंने किया था। तो उस हिसाब से मैं यहाँ से एक बार वापस इनके ऊपर भरोसा कर सकता हूँ सैफुल्ला मलिक के ऊपर।
चौदह मैच खेले उन्होंने टी टेन, जहाँ पर पच्चीस की एवरेज से एक सौ बावन रन है, चौवालीस की चौवालीस रन का हाईएस्ट है। टी ट्वेंटी की बात करो तो उनासी सेवेंटी नाइन मैचेस खेले, जहाँ पर अट्ठारह की एवरेज से ग्यारह सौ बावन रन है, सेवेंटी एट वहाँ पर उनके हाईएस्ट है, तेरह विकेट भी निकाली हुई। ज़्यादातर गेंदबाजी करते नहीं है, लेकिन बैटिंग से आपको अच्छा एडवांटेज दे सकते हैं। डी हरेंद्र शहर, बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे रहेगा इनका। तेईस मैच खेले जहाँ पर करीबन सत्ताईस के वजह से तीन सौ बावन रन है, नाइन्टी सिक्स हाईएस्ट है इनके। राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ ऐसे राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं, गेंदबाजी ज़्यादातर करवाते नहीं है, लेकिन बैटिंग से आपको ठीक ठाक पॉइंट्स दे सकते हैं। चौथे नंबर पर बैटिंग के लिए आएंगे तो यहाँ पर इनको एज अ डिफरेंस में ट्राई कर सकते हो। लेकिन यहाँ से सरवीन मुंडियांडी की बात करो तो इंपॉर्टेंस प्लेयर रहने वाला है, डेफिनेटली हमें उनको लेके जाना है। दस मैच इन्होंने खेले टी टेन, जहाँ पर बाईस के एवरेज से एक सौ निन्यानवे रन है, सिक्सटी सेवन उनके हाईएस्ट है और टी टेन के अंदर, साथ में दस विकेट्स भी है। टी टेन के अंदर यहाँ से दस तीन ही विकेट है दस मैच के अंदर, लेकिन टी ट्वेंटी की बात करो तो एक सौ बावन मैच के अंदर एक सौ सोलह विकेट्स है। और ये भाई साहब ना दो ओवर्स पूरी करवाएंगे पक्का, यहाँ से लिख लेना, क्योंकि दस मैच के अंदर आप देख सकते हो पंद्रह ओवर्स गेंदबाजी की हुई है। और मेन इनका गेंदबाज जैसे राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है और इनका ना नेशनल टीम का भी मेन प्लेयर है यहाँ पर। तो सरवीन मुनियाडी के ऊपर हम लोग यहाँ से भरोसा कर सकते हैं, इनको लेके जा सकते हैं। लेकिन हमारी टीम के अंदर यहाँ पर नजरील रहमान की बात करूँ तो इनको डिफरेंस में जगह मिलने वाली है, क्योंकि थोड़े से रिस्की रहेंगे, इनको बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे रह रहा है। सोलह मैच के अंदर तीन विकेट है, ग्यारह ओवर्स की गेंदबाजी करवाते हुए। बैटिंग ऑर्डर कभी कभी यहाँ से ओपनिंग भी करवा लेते हैं, तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है। अगर यहाँ से ओपनिंग में मेंशन है तो वो आपको मालूम पड़ेगा आफ्टर टॉस के बाद, तो इसके लिए आपको telegram channel को ज्वाइन करना पड़ेगा। बात करें जैसे मोहम्मद हकीम हरिशन, थोड़े से नीचे खेलते हैं, ये हमेशा नीचे खेलते हैं। छठे सात नौ नंबर पर बैटिंग के लिए आते हैं, मैंने यहाँ पर आठवें नंबर में मेंशन किया है। कभी रेयर केस में ही ऊपर जाते हैं। फिफ्टी टू मैच के अंदर सत्रह के एवरेज से एक सौ चौपन, फिफ्टी फोर हाईएस्ट है इनके, पाँच सौ इक्कीस रन है बाईस मैच के अंदर। तो एज अ डिफरेंस में ट्राई करेंगे, देख लेते हैं विकेट कीपिंग चॉइस सेक्शन से कोई चॉइस ना मिले तो इनको ट्राई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर Mohammad Waqib Jarbani very important pick, definitely लेके जाना है इनको। स्ट्राइकर गेंदबाज इनका, और शुरुआत में और डेथ में दोनों में आएंगे यहाँ से वफीक जरबानी अगर खेलेगा तो। यहाँ से बात करते हैं मोहम्मद अनवर वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है, इनको डेफिनेटली लेके जाना है। लुकमान हकीम की बात करते हैं तो एज अ डिफरेंस में आप लोग ट्राई कर सकते हो, इवन स्मॉल लीग में भी लेके जा सकते हो। बेंच की बात करूँ तो बेंच से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिल जाएंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है। अभी के लिए बात करें हम लोग ऐसे टी ओ की, जो कि यहाँ पर ओपनिंग की बात करूँ तो मोहम्मद गुलरेज और यहाँ पर आरिफ जमालुद्दीन दोनों ओपनिंग करवा सकते हैं। यहाँ से गुलरेज वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं, डेफिनेटली हमें उनको लेके जाना है। तैंतीस मैच खेले जहाँ पर करीबन उनतीस के वजह से सात सौ अठहत्तर अठहत्तर रन है, सोलह विकेट निकाले उन्होंने, साथ में यहाँ पर 106 रन के हाईएस्ट थे। टी टेन की बात करते हैं तो ऐसे दस मैच खेले जहाँ पर सोलह की एवरेज से एक सौ पैंतालीस रन है, फिफ्टी सिक्स हाईएस्ट है, सात विकेट है। ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही करवाएंगे। तो गुलरेज वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। यहाँ से जमालुद्दीन की बात करो तो ये कंसिस्टेंट प्लेयर नहीं है, हिट एंड मिस टाइप का प्लेयर है। यहाँ पर तिहत्तर मैच के अंदर उनतीस की एवरेज से तेरह सौ चौहत्तर रन है, इसमें इनके एक सौ दो हाईएस्ट थे। टी टेन में इनका कोई भी खास परफॉर्मेंस अभी तक रहा नहीं है। छः मैच के अंदर इक्यावन रन है, एक विकेट है। डिफरेंस में ट्राई करोगे, थोड़ा सा रिस्की खेलो तो ट्राई करिएगा। बाकी एस रहमान रहमानातुल्ला की बात करूँ तो ये भी यहाँ से ठीक ठाक प्लेयर रहेंगे, इनको भी रिस्की तौर पर ट्राई करना है आपको। यहाँ से बात करो आरिफुल्ला, आरिफुल्ला ने तेरह मैच के अंदर तेरह के वजह से एक सौ चार रन है, उनचालीस हाईएस्ट है उनके, एक विकेट है। ये भी ठीक ठाक प्लेयर है, यहाँ पर डिफरेंस में ट्राई कर सकते हो। यहाँ से बात करते हैं यहाँ से साले सेडमैन की। साले सेडमैन वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले। देखो यहाँ पर मैंने मेंशन किया है पाँचवें नंबर पर, लेकिन ज़्यादातर ये ओपनिंग में भी आता है, तो यहाँ से इनको ध्यान में रखिएगा। बाकी as a player very important pick रहने वाला है। जो लोग रिस्की खेलना चाहते हैं ना, इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। डेफिनेटली अच्छी पिक है, इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। सुबानी शेख की बात करूँ तो तीन मैच के अंदर तीन विकेट, टी टेन के अंदर दो ओवर्स पूरी करवाएगा। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी यहाँ पर सातवीं या पाँचवीं छठ सातवीं या छठी आठवीं ओवर्स करवाएगा। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है, वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। इवन बैटिंग भी काफ़ी अच्छी करवा लेता है, तो इनको जरूर लेके जाना है। एन विजय सिंह की बात करते हैं यहाँ पर ग्यारह मैच के अंदर एक विकेट है, एट्टी सेवन रन है, एक एक ही ओवर्स की गेंदबाजी करवाते हुए ठीक ठाक प्लेयर है यहाँ पर, इनको रिस्क के तौर पर ट्राई करिएगा। दिलावर अब्बास की बात करें, यहाँ से देखो विजय सिंह की बात करें तो इनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा हाई होने वाला है शायद यार, तो मेरे ख्याल से यहाँ से इनका सिलेक्शन ज़्यादा हो सकता है। दिलावर अब्बास की बात करते हैं तो दिलावर अब्बास यहाँ पर सोलह मैच के अंदर उन्नीस विकेट है और यहाँ पर आठ मैच के अंदर चार विकेट है। डिफरेंस में ट्राई कर सकते हो। इनके अलावा जैसे मोहम्मद इरफान राणा, इनको आप लोग यहाँ से क्या है ना, इन दोनों में से किसी एक को आपको ट्राई करना है। I think यहाँ से मोहम्मद इरफान राणा है ना, वो थोड़े से सेफ रहेंगे। दिलावर अब्बास की बात करो तो इनको डिफरेंस में ट्राई कर सकते हैं। इवन स्मॉल लीग में भी इन दोनों में से किसी एक को ले सकते जा सकते हो, लेकिन मेरा भरोसा ऐसे मोहम्मद इरफान राणा के ऊपर रहेगा। R K Rajendran very important pick रहेंगे, इनको डेफिनेटली ट्राई करेगा क्योंकि पिछले टूर्नामेंट के अंदर इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा था, लेकिन ओवरऑल रिकॉर्ड ठीक ठाक है। ऐसे टी टेन की बात करो तो टी ट्वेंटी में अच्छे आंकड़े हैं, ऐसे पैंतीस मैच के अंदर सत्ताईस विकेट है, छियासठ ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए, लेकिन टी टेन में ठीक ठाक आंकड़े हैं। ऐसे तेरह मैच के अंदर निन्यानवे रन है, विकेट नहीं है, एक ओवर्स की गेंदबाजी करवाई हुई है। विश्वा लक्रोवन, ये बंदा आपके लिए ट्रम्प कार्ड बन सकता है क्योंकि ज़्यादातर जनता की इनके ऊपर नज़र होने वाली नहीं है, लेकिन बंदा कंसिस्टेंट है, हर एक मैच के अंदर यहाँ से कंसिस्टेंसी दिखाएगा। सात मैच के अंदर छः विकेट, बाईस रन, तेरह ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए दो ओवर्स पूरी करवाएगा, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी है, तो इसके ऊपर पूरा ध्यान रखना है हमें। इवन मैं यहाँ से स्मॉल लीग में लकरूवन को लेके जाने वाला हूँ। बाकी बेंच से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे, तो जल्दी से जाना है telegram channel को आपको ज्वाइन कर लेना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना है, कौन से प्लेयर को हम लेकर ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें अपन विकेट कीपिंग सेक्शन की तो एस रहमानातुल्लाह को लेंगे क्योंकि हकीम शरर थोड़े से नीचे खेलेंगे। आप लोग इनको भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन मुझे थोड़े से रिस्की लग रहे हैं ऐसे हकीम हरीसन। हालांकि कई बार यहाँ से ऊपर भी खेल लेते हैं लेकिन ज़्यादातर ये नीचे खेलते हैं। बैटिंग सेक्शन में आते हैं जुबैदी जुल्फिकले, सैयद अजीज़, मोहम्मद गुलरेज और यहाँ पर सैफुल्ला मलिक जो कि हमारे लिए ट्रम्प कार्ड है। चल गया तो हमारा वन साइडेड विनिंग होने वाला है, बाकी आप समझ सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर सरवीन मुनियांडी है, यहाँ से नजरील रहमान है, वी लकरुवन और यहाँ पर साले सेडमैन हमारी टीम के अंदर रहने वाले हैं। यहाँ पर हम लोग अकरम मलिक के ऊपर रिस्क ले सकते हैं। यहाँ से जमालुद्दीन भी एक अच्छी पिक है लेकिन कंसिस्टेंट नहीं है, क्योंकि ये खेलेगा टॉप में खेलेगा जमालुद्दीन और ओवर्स वगैरह करवाएगा। बॉलिंग सेक्शन की बात करते हैं तो यहाँ से एस शेख और यहाँ पर मोहम्मद जरबानी, वफीक जरबानी हमारी टीम के अंदर रहेंगे। इनके अलावा यहाँ से डी अब्बास और शाबिर, ये सारे प्लेयर हैं जिनको आप लोग ट्राई कर सकते हो। ऐसे लुकमान हकीम को ट्राई करिएगा, ये अच्छा प्लेयर है, इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं। बात करते हैं टीम की तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी कि कप्तान रहेंगे यहाँ से सैयद अजीज़, वाइस कैप्टन मेरे यहाँ से गुलरेज रहने वाले हैं। इनके अलावा यहाँ से जुबैरी जुल्फिकले सबके वाइस कैप्टन है। और सेफ जाना हो तो आप लोग इनको वाइस कैप्टन करिएगा। इनके अलावा रिस्क ले सकते हैं आप लोग यहाँ से साले सेडमैन के ऊपर, सरवीन मुनियांडी के ऊपर, ये दोनों प्लेयर के ऊपर रिस्क ले सकते हैं। बाकी टीम कुछ इस तरह से रहेगी। याद रहे जो टीम है डेमो है, फाइनल मिलेगी टेलीग्राम में फाइनल लाइनअप के बाद। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाइए, सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER या फिर आप सर्च करिए at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिल जाएगी। या अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर कर दो, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैच की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक, एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।